नमस्कार दोस्तों, Aao Sikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज हम sweater में V neck बनाएंगे, फंदे उठाएंगे, बुनाई करेंगे और सुई से इसको क्लोज करेंगे। तो सबसे पहले इसे बुनने के लिए हमें ये डबल पॉइंटेड नीडल की ज़रूरत पड़ती है, गले वाले नीडल की। देखिए इसमें दोनों सिरे खुले हुए हैं, तो हमें ऐसे नीडल की ज़रूरत पड़ती है। तो, तो हमने अपना थ्रेड देखिए यहाँ छोड़ा हुआ है, दोनों शोल्डर ज्वाइंट करने के बाद यहाँ फन, अपना थ्रेड छोड़ा हुआ है। तो इसी थ्रेड से हम यहाँ फंदे उठाना शुरू करेंगे। तो, तो देखिए यहाँ पे हम ऐसे एकदम पास में, यहाँ जहाँ हमने ज्वाइंट किया है पास में ऐसे नीडल लगाएंगे और एक फंदा उठा लेंगे और हम ऐसे पास पास में फंदे उठाएंगे। एकदम किनारे हम फंदे नहीं उठाएंगे, ऐसे ही पास पास में हम फंदे उठाना शुरू करेंगे। देखिए देखिए फ्रेंड्स, ये टोटल हमारे 72 फंदे उठे हुए हैं। तो जितना हम इस साइड में उठाएंगे सेम उतना ही हम इस साइड में भी उठाएंगे, न एक फंदे अधिक न एक फंदे कम। जितना इधर उतना सेम इधर भी उठाएंगे, यानी कि 72 फंदे ही हमें इधर भी उठाने होंगे। तो अब हम यहाँ पे इसको थोड़ा सा ऐसे खींच देंगे ताकि फंदे गिरे मत, और दूसरी साइड हम दूसरा नीडल लगा के और इस साइड भी फंदे उठाना शुरू करेंगे।
फिर पास पास फंदे उठाते हुए हम 72 फंदे उठाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, इधर भी मैंने 72 स्टिचेस उठा लिए हैं और अब हमारा ये गले की साइड फंदे उठाने हैं। गले को मैंने 4 लाइन पहले ही घटा लिया था, तो अब गले के फंदे उठा रहे हैं। अब इसके लिए हम तीसरा अपना सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, बैक साइड में हमारे 38 फंदे उठे हैं। तो दोनों फ्रंट साइड में 72, 72 और बैक में 38, टोटल हुए 72, 72, 144 और 38 में, यानी टोटल हुए 182 फंदे। तो ये हमारे 182 फंदे टोटल उठे हुए हैं। और अब हम अपना, आ, बुनाई शुरू करेंगे। तो यहाँ से हम देखिए हमारा थ्रेड यहाँ से है और अब हम फन बुनना शुरू करेंगे। ऐसे थोड़ा पास पास कर देंगे ताकि फंदे गिरे मत। तो एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा, सिंगल रिब में हम बुनना शुरू करेंगे। तो एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा बुनते हुए मैं यहाँ तक, अ, कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने 71 फंदे, अ, बुन लिए हैं और ये है इसका लास्ट फंदा। तो लास्ट फंदे को उल्टा फंदा आया है, देखिए ये उल्टा फंदा आया है। तो हम इन दोनों फंदों को हम चाहें तो एक साथ ऐसे सीधा बुन लें एक साथ ऐसे सीधा बुन लें और जो हमने ये फंदा इस पे उठाया है, ये उतारा था, इसको अब हम, इसको अब हम ये हमने सिलाई पे चढ़ा लिया है। तो ये हमने दो फंदा एक साथ बुन लिया है, ये दो फंदा बुना है। अब चाहे तो इस फंदे पर ये हम ऐसे चढ़ा दें, तो ये एक मेथड हुआ। या फिर, या फिर अब देखिए ये, ये वाला फंदा इस फन, सिलाई का ये लास्ट फंदा है और ये फंदा इस सिलाई का फर्स्ट फंदा। तो दो मेथड है, एक मैंने बताया कि इन दोनों फंदों को एक साथ बुनकर और इस फंदे को इसके ऊपर ऐसे चढ़ा देंगे। इन दोनों फंदों को एक साथ बुनकर और इस फंदे को इसके साथ चढ़ा देंगे। या फिर अब देखिए ये फर्स्ट हुआ, ये सेकंड हुआ, ये थर्ड हुआ। तो हम क्या करेंगे, ये सेकंड वाला फंदा ऐसे हम पहले ले लेंगे, फिर फर्स्ट वाला फंदा और फिर ये थर्ड वाला फंदा। इन तीनों फंदों को एक साथ लेंगे और सीधा फंदा बना लेंगे। तो ये दो मेथड हुआ। आपको जो भी सुटेबल लगे आप उसको अपना सकते हैं। अगला फंदा हमारा ये उल्टा आएगा, फिर उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, ऐसे अब क्रम से बुनते हुए पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। तो पूरी सिलाई कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। इसको थोड़ा सा ऐसे खींच दीजिएगा, सरका लीजिएगा, वरना फंदे गिरने का डर रहता है। तो हमने दूसरे साइड के भी फंदे बुन लिए हैं। लास्ट फंदा हमारा उल्टा आया है और अब ये बैक साइड है तो ये फंदा हो जाएगा सीधा, फिर सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा। तो सीधा उल्टा बुनते हुए ये सिलाई भी हम कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे देखिएगा फ्रेंड्स, ये दोनों फंदे उल्टे आ गए। इसका लास्ट फंदा भी ये उल्टा है और इसका फर्स्ट फंदा भी उल्टा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए या तो हम इस फंदे को घटा दें, यानी कि ना बुने, या फिर एक और फंदा बढ़ा लें, तो हम इस फंदे को नहीं बुनेंगे। तो अब हमारा ये सीधा आ गया और ये उल्टा, ऐसे ही हमारा आना चाहिए। एक फंदा सीधा बुनने के बाद अगला फंदा हर हाल में उल्टा ही आना चाहिए। तो सीधा हुआ ये फंदा, 82 था, एक फंदा हमने गिरा दिया, एक फंदे को हम नहीं बुनेंगे, लास्ट फंदे को। तो ये हमारा हो गया 181। अब फिर हम ये देखिए उल्टा फंदा है, इसको हम उल्टा बुन लेंगे, उल्टा बुन लेंगे और फिर नेक्स्ट सीधा है, सीधा। तो सीधा उल्टा बुनते हुए हम यहाँ पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो लाइन कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा इस सिलाई का लास्ट फंदा है, इस सिलाई का ये लास्ट फंदा है। तो अब हम, मैं फिर से बता रही हूँ, ध्यान दीजिएगा, ये इस सिलाई का लास्ट फंदा है और ये वाला इस सिलाई का फर्स्ट फंदा, ये जो है वो सेंटर फंदा है जो हमारा चोटी की तरफ बनेगा। तो दो विधियां हैं, या तो हम इन दोनों, देखिए ये उल्टा फंदा है, इन दोनों फंदों को उल्टा बुन लें, ऐसे उल्टा बुन लें और इस फंदे को इसके ऊपर ऐसे चढ़ा दें। तो एक विधि ये है, या फिर ये पहला है, ये हमारा चोटी वाला फंदा है और ये जो है इस सिलाई का तीसरा फंदा है। और तो दूसरी विधि ये है कि देखिए ये जो चोटी वाला फंदा है, पहले हम इस सिलाई, इसमें सिलाई डालेंगे, ठीक है, फिर ये इस सिलाई के लास्ट फंदे में और ये दूसरी सिलाई के फर्स्ट फंदे में, देखिए चोटी वाला फंदा हमारा ऊपर आ गया है। तो इन तीनों को हम एक साथ लेंगे और अब इसे हम सीधा बुन लेंगे। तो ये दूसरी विधि है। तो इन दो विधियों में आपको जो भी आ, सही आसानी से आपसे बन जाए उसे आप अप्लाई करें। इन दोनों विधियों में से आप किसी भी विधि को अप्लाई करेंगे, रिजल्ट हमेशा एक ही जैसा आएगा। तो जो विधि आपको आसान लगे उस विधि से आप इस चोटी को बनाएंगे। अब फिर हम इसको थोड़ा सा ऐसे टाइट कर ऐसे सरका लिया कीजिए, वरना फंदे गिरने का डर रहेगा। अब फिर हमारा अगला फंदा सीधा है, तो सीधा उल्टा बुनते हुए हम अब लाइन कंप्लीट करना अब सीधा उल्टा बुनते हुए सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। अब ऐसे ही हम राउंड राउंड बुनते जाएंगे। यहाँ पे आके आपको फंदे घटाने हैं। ये जो चोटी बन रहा है यहाँ पे आपको फंदे घटाने हैं दोनों साइड से हर सीधी लाइन में। अब तो हमारा चूंकि राउंड राउंड चल रहा है तो हर लाइन सीधी ही लाइन है, तो हर लाइन में यहाँ पे आके आपको फंदे घटाने होंगे। दो फंदे दोनों सिलाइयों में से एक एक फंदे लेके और तीसरे फंदे को हम इसके ऊपर चढ़ाएंगे। जैसे भी आपको सुटेबल लगे आपको वैसे करना है, लेकिन हर सीधी लाइन, हर लाइन में यहाँ पे फंदे, दो फंदे घटेंगे, एक इस सिलाई से और एक इस सिलाई से, दोनों सिलाई से एक एक फंदे हर लाइन में यहाँ पे घटेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा नाइन्थ रो है, तो ये बीच वाला तो सेंटर फंदा होता ही है। ये हमारा नाइन्थ रो है, तो दोनों साइड में हमारे सीधे सीधे फंदे आ गए हैं। तो या तो इन दोनों फंदों को सीधा बुनने के बाद इस फंदे को, ये जो हमारा चोटी वाला फंदा है इसको चढ़ाएं, या फिर पहले चोटी वाले फंदे में, फिर इस साइड वाले फंदे में और फिर दूसरे साइड वाले फंदे में, तीनों में एक साथ सिलाई डालें और तीनों को एक साथ लेते हुए और सीधा फंदा बुन लें। तो ये हमारा नाइन्थ रो कंप्लीट हो गया। अब देखिए, अब इसके बगल में ये उल्टा फंदा आया है, ये सीधा फंदा हो गया, इसके बगल में ये उल्टा फंदा आया है और इस साइड भी उल्टा फंदा है। तो ऐसे ही हमारा आना चाहिए, यानी ये सेंटर फंदे के बगल में हमारा उल्टा फंदा आना चाहिए। तो ये लाइन जब ये पूरा सर्कल कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद हम अपने बुनाई में थोड़ा सा चेंज करेंगे। तो ये लाइन मैं कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो मैंने नाइन्थ रो कंप्लीट कर दिया है। अब यहाँ से हमारा टेंथ रो शुरू हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे हम थोड़ा सा चेंज करेंगे। अब ये पहला फंदा हमारा उल्टा है तो इसे हम स्लिप कर लेंगे। नेक्स्ट फंदा, नेक्स्ट फंदा सीधा है तो इसे हम सीधा बुन लेंगे। अब उन अपनी ओर करेंगे। ये नेक्स्ट फंदा देखिए उल्टा है तो इसे हम स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे। अगला फंदा सीधा, इसे हम बुन लेंगे, उन अपनी ओर करेंगे। नेक्स्ट फंदा उल्टा है, इसे स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे। नेक्स्ट फंदा नेक्स्ट फंदा उल्टा है, इसे हम स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे। अगला फंदा सीधा है, इसे हम सीधा बुन लेंगे, उन अपनी ओर करेंगे। ये देखिए उल्टा फंदा आ गया, तो इसे हमें बुनना नहीं है, इसे बस हमें सरका लेना है, स्लिप कर लेना है, उन दूसरी ओर करना है और सीधे वाले फंदे को बुन लेना है। यानी जितने उल्टे फंदे आएंगे उन्हें हमें बुनना नहीं है, सिर्फ सीधे वाले फंदे को बुनना है और उल्टे वाले फंदे को बुनने से पहले उनको अपनी तरफ कर लेना है। सीधा फंदा बुन लिया, उन अपनी ओर किया, उल्टा फंदा है इसे स्लिप किया, उन दूसरी ओर किया, सीधा वाला फंदा बुन लिया। तो हम ये पूरा सर्कल ऐसे ही बुनेंगे, हर उल्टे फंदे को स्लिप करते जाएंगे और सीधे वाले फंदे को बुनते जाएंगे। तो ये पूरा सर्कल कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सीधा फंदा बुनते हुए और उल्टे फंदे को स्लिप करते हुए पूरा सर्कल मैंने कंप्लीट कर लिया। अब फिर मैं स्टार्टिंग पॉइंट पे हूँ। तो अब की, आ, अब की हम उल्टे वाले फंदे को बुनेंगे। ये उल्टा फंदा बुन लिया, उन दूसरी ओर किया और सीधे वाले फंदे को स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर करेंगे, उल्टे वाले फंदे को हम बुन लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे और सीधे वाले फंदे को स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर करेंगे, उल्टे वाले फंदे को बुन लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे और सीधे फंदे को स्लिप करेंगे। यानी इस रो में हमें सीधे फंदे को स्लिप करना है और उल्टे वाले फंदे को उल्टा बुनना है, उल्टे वाले फंदे को बुनना है और सीधे वाले फंदे को स्लिप करना है। तो इसी तरह करते हुए पूरी आ, सर्कल हमें कंप्लीट करनी है। तो पूरी सर्कल कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमने दो राउंड कंप्लीट कर लिया। पहले राउंड में हमने सीधा फंदा बुना और उल्टे को उतारा और दूसरे राउंड में हमने उल्टा फंदा बुना और सीधे को उतारा। अब ये तीसरा राउंड है, तो इसमें हम उल्टे फंदे को स्लिप करेंगे और सीधे वाले फंदे को बुनेंगे। उन अपनी ओर करेंगे, उल्टे फंदे को स्लिप करेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे, सीधे फंदे को बुनेंगे। तो सीधे फंदे को बुनते हुए हम ये राउंड भी कंप्लीट करेंगे। ऐसे ही सभी सीधे फंदे को बुनते हुए पूरा राउंड हम कंप्लीट करेंगे और नेक्स्ट राउंड में हम उल्टे फंदों को बुनेंगे और सीधे वाले फंदे को स्लिप करते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। तो दो राउंड कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने दोनों लाइन कंप्लीट कर लिया। एक बार फिर से रिवाइज कर लूँ।
बाद एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बुनते हुए नाइन नाइन रोज कंप्लीट की। नाइन ये ये हमारा यहाँ से शुरू होगा और वापस यहाँ आएगा तो एक लाइन कंप्लीट होगा। तो हमने नाइन रोज कंप्लीट की और यहाँ पे ये जो चोटी बना है यहाँ पे तीन फंदे का एक किया। हर यहाँ पे हमने तीन फंदे का एक किया। तो इसके लिए मैंने आपको दो तरीके बताए, या तो पीछे वाले ये ये चोटी वाले फंदे को छोड़ के इन दोनों सलाइयों का एक एक फंदा लेंगे, दो फंदे का एक करेंगे और चोटी वाला फंदा इसके ऊपर चढ़ा देंगे, या फिर तीन फंदे को हम एक साथ लेते हुए तीन का एक करेंगे। पहले चोटी वाले फंदे में सिलाई डालेंगे, फिर इधर वाले फंदे में और फिर इस साइड वाले फंदे में, और तीनों को एक साथ लेते हुए सीधा बुनते हुए तीन का एक करेंगे। तो इस तरह हम यहाँ पे दो फंदे घटाएंगे। तो हर लाइन में यहाँ पे दो दो फंदे कम होते चले गए। तो हमने नौ फन नौ लाइन कंप्लीट कर लिया। दसवें लाइन में हमने एक फंदा बुना और एक फंदा उतारा। दसवें लाइन में हमने सीधे वाले फंदे को बुन लिया और उल्टे वाले फंदे को उतार लिया। इवन इस फंदे को भी, जो हमारा चोटी का फंदा है, इस फंदे को भी लेके, यानी कि यहाँ पे दसवें लाइन में हम कोई फंदे घटाएंगे नहीं, यहाँ पे भी, यहाँ पे कोई फंदे घटाएंगे नहीं, सभी सीधे फंदे को हम बुनते जाएंगे और उल्टे वाले फंदे को उतारते जाएंगे। तो हमने दसवां लाइन कंप्लीट किया। ग्यारहवें लाइन में हमने उल्टे वाले फंदे को बुना और सीधे वाले फंदे को उतारते चले गए, पूरा लाइन कंप्लीट किया। बारहवें लाइन में फिर हमने सीधे वाले फंदे को बुना, उल्टे वाले फंदे को उतारा और तेरहवें लाइन में हमने उल्टे वाले फंदे को बुना और सीधे वाले फंदे को उतारते हुए पूरी रो कंप्लीट की। यानी यहाँ से लेके यहाँ तक हमने रो कंप्लीट कर ली। आप सोचेंगे कि हमने चौदह लाइन बुना यानी बहुत लंबा हो, ये चौड़ा हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा, क्योंकि जो दो उल्टे फंदे हमने बुना है और सीधे वाले फंदे को उतार लिया है वो इस साइड में आ जाएगा। तो इसके साथ ही हमारा अब बुनने का सिलसिला ख़त्म होता है। अब हम इन फंदों को सुई की सहायता से बाइंड ऑफ करेंगे। तो इसके लिए हम थोड़ा सा लंबा थ्रेड ले लेंगे, धागा हम थोड़ा लंबा काटेंगे और उसमें सुई डाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये उल्टा फंदा बुना है, हमारा थ्रेड इस साइड में है तो, और ये हमारा पहला फंदा उल्टे उल्टा का है, इसे हम अपनी साइड से ऐसे डालेंगे।
और धागे को खींच लेंगे। और अब ये जो हमारा इस साइड का फंदा है उसमें ऐसे ऊपर से ऐसे डालेंगे और हमारे इस सिलाई के पहले फंदे में ऐसे अंदर से थ्रेड को खींच लेंगे। अब अब उल्टे तरफ से बुनना है तो पहले बुने हुए फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, सुई डालेंगे, उसके बाद जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें इस साइड से। जिसे हमने सिल दिया है, इसमें देखिए एक बार हमने सिल लिया है, इसी में दोबारा हम ऐसे सिलाई सुई डालेंगे और जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें इस तरह देखिए दोनों थ्रेड लगा हुआ है, ऐसे करेंगे और थ्रेड को खींच लेंगे। ना हमें बहुत टाइट करना है ना बहुत ढीला छोड़ना है। अब इसमें हमने एक बार कर लिया है, वापस इसी में दोबारा ऐसे सुई डालेंगे ऊपर से और जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें ऐसे अंदर से डालेंगे, गिरा देंगे और थ्रेड को खींच लेंगे। फिर से देखिए इसे हमने इसमें एक बार सिल लिया है तो इसी में दोबारा हम ऐसे ऊपर से डालेंगे और जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें ऐसे अंदर से गिराएंगे, थ्रेड को खींच लेंगे। इसी तरह जो दूसरी साइड में जिसमें हमने एक बार सिल लिया है उसी में दोबारा ऐसे डालेंगे, ऐसे ऊपर से, और जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें अंदर से, जिसे हमने एक बार सिल लिया है उसी में ऐसे ऊपर से डालेंगे और जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें अंदर से इसे गिरा लेंगे, थ्रेड को खींच लेंगे। उसी तरह जो दूसरी साइड में भी जिसे हमने सिल लिया है उसमें ऐसे ऊपर से डालेंगे और जो देखिए उल्टा फंदा ये लगा हुआ है इसमें ऐसे अंदर से डालेंगे और दोनों को गिराएंगे और खींच लेंगे। देखिए ये कितना क्लीन आ रहा है। देखिए ये हमारा बाइंड ऑफ होना शुरू हो गया है। तो इसी तरह करते हुए हम सारे फंदे बाइंड ऑफ कर लेंगे। तो मैं यहाँ तक आके आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारी एक सिलाई खाली हो गई और ये देखिए एक तरफ का गला ये बन गया है। देखिए ये देखिए ऐसे बना हुआ है। जब हमारा सही बनता है तो ऐसे ही क्लीन आएगा। तो हमने एक साइड का गला ये बना लिया है। अब ये देखिए, अब हम चोटी के पास पहुंच गए हैं। तो उल्टा फंदा हमने बना लिया है। अब देखिए ये सीधे वाले फंदे में ऐसे ऊपर से डालेंगे और जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें ऐसे अंदर से सिलाई के अपोजिट डायरेक्शन में ऐसे डालेंगे, धागे को खींच देंगे और फिर इसमें ऐसे ऊपर से और उल्टे वाले फंदे में सिलाई के डायरेक्शन में ही ऐसे डालेंगे। देखिए ये हमारा थ्रेड है, ये हमारा फंदा है, तो सिलाई के डायरेक्शन में ही हम ऐसे डालेंगे। सीधे वाले फंदे में ऐसे ऊपर से और सिलाई के अपोजिट डायरेक्शन में, जिधर इसका मुंह है उसकी दूसरी तरफ थ्रेड को खींच देंगे। अब उल्टे फंदे में ऐसे ऊपर से डालेंगे, जिसमें हमने अभी सिला है इसमें ऊपर से, और जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें देखिए ये हमारा सिलाई है तो सिलाई के डायरेक्शन में ही हम ऐसे डालेंगे। देखिए दोनों हमारा सिलाई और सुई दोनों एक ही दिशा में ऐसे गए हैं, ऐसे डालेंगे। अब इसको गिरा देंगे और थ्रेड को खींच लेंगे। सीधे फंदे में ऊपर से ऊपर से और सिलाई के अपोजिट डायरेक्शन में ऐसे डालेंगे और उल्टे फंदे में देखिए ये ऊपर से और सिलाई के ही डायरेक्शन में ऐसे डालेंगे। फिर से देख लीजिए, देखिए फिर से देखिए, सीधे फंदे में ऐसे ऊपर से डालेंगे, जिसमें हमने एक बार सिल लिया है उसमें ऐसे ऊपर से डालेंगे और जो सिलाई में लगा है उसमें सिलाई के अपोजिट डायरेक्शन में ऐसे सुई डालेंगे, थ्रेड को खींचेंगे और उल्टे फंदे में ऐसे जिसमें हमने एक बार सिल लिया है उसमें ऐसे ऊपर से और जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें सिलाई के ही डायरेक्शन में ऐसे डालेंगे। देखिए ये हमारा सिलाई है और सुई दोनों एक ही डायरेक्शन में आ गया है।
अब फंदे को गिराएंगे और थ्रेड को खींच लेंगे। तो इसी तरह करते हुए मैं ये पूरी लाइन में बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सारे फंदे क्लोज हो गए हैं। अब ये लास्ट फंदा है, तो ये बुने हुए सीधे फंदे में ऐसे ऊपर से और इस फंदे में ऐसे अंदर से डालेंगे और उसके बाद इस साइड में आएंगे, बुने हुए उल्टे फंदे में ऐसे ऊपर से और ये देखिए इसमें ऐसे डाल के ये हमारे सारे फंदे, ये देखिए हमारा ये बन के तैयार हो गया। अब ऐसे हम नीचे आएंगे, ऐसे फंसाते हुए नीचे आ जाइए और यहाँ पे गांठ लगा लीजिए। और अब इसको हम काट देंगे। हमारा ये गला कंप्लीट हो गया। इसको मैं बाद में काट लूँगी। ये हमारा गला कंप्लीट हो गया है। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।